ओम शांति। आज आपके वरदान का इकसठवां दिन एंड आज परमात्मा के साथ का जो संबंध है, उनके साथ में रहना, उनके निकट रहना, उनकी शक्तियों को अनुभव करना, उनकी पवित्रता को अनुभव करना, ये सारी चीज़ें अनुभव करने के बाद में एक ऐसी निशानी होती है जो कि हमें भगवान का संग कहो, परमात्मा का संग कहो, खुदा का संग हो, उसको दर्शाने वाली एक ऐसी शक्ति, एक ऐसा चिन्ह जो कि परमात्मा आज हमें याद दिलाते हैं। तो इंसान को तो बहुत सारे टाइटल मिलते हैं, राजाओं को ताज मिलता है, लोगों को कुर्सियाँ मिलती हैं, उपाधियाँ मिलती हैं, लेकिन परमात्मा कौन सी उपाधि, कौन सी एक ऐसा टाइटल, कौन सा एक ऐसा एक चिन्ह हमें देते हैं जो आत्माएँ परमात्मा के साथ रहती हैं, उनके अनुसार चलती हैं और उनकी ही श्रीमत पर चलती हैं। तो आइए देखें आज बाबा क्या कहना चाहते हैं। तो बाबा कहते हैं, ईश्वरीय भाग्य में लाइट का क्राउन प्राप्त करने वाले सर्व प्राप्ति स्वरूप भवा, लाइट का क्राउन। आपने देखा होगा कई संत हैं, कई धर्म स्थापक हैं, जिनके पीछे, सर के पीछे एक क्राउन दिखाते हैं, सफ़ेद प्रकाश का क्राउन। वो क्राउन क्या है? वो पवित्रता का प्रतीक है, सफ़ेद दिखाते हैं, मतलब प्योरिटी। आत्मा की जो सबसे इम्पोर्टेंट शक्ति जो आज आत्माओं ने खोई हुई है वो प्योरिटी है। एक दूसरे को धर्मों में बांटना इम्प्योरिटी है। एक दूसरे को संबंध में आते हुए धन के अनुसार नापतोल करना इम्प्योरिटी है। किसी के साथ में स्त्री पुरुष के अनुसार, लिंग के अनुसार, जेंडर के अनुसार भेदभाव करना इम्प्योरिटी है। रूप रंग के अनुसार देश विदेश भाषा सब चीज़ों के अनुसार भेदभाव करना इम्प्योरिटी है। अगर आप देखें आज चारों तरफ आपको प्योरिटी नहीं पर इम्प्योरिटी ही दिखती है। <clears throat> तो इस इम्प्योरिटी को हटाने के लिए परमात्मा हमें आकर के आत्मिक ज्ञान देते हैं। आत्मिक ज्ञान माना कि हमें परमात्मा जैसा शक्तिशाली बनना, जिसमें किसी के प्रति कोई वैर ना हो, ऐसा शक्तिशाली बनने के बाद में आपके मस्तक पर भी एक प्रकाश, आपके पीछे भी एक प्रकाश फैलता हुआ दिखता है और आत्माओं को आपकी आंखों में आंखें डाल करके केवल आपका प्रकाश दिखेगा, आपका चेहरा भी छुप जाएगा। ये मेरा स्वयं का अनुभव है ब्रह्मा कुमारी में आने के बाद। हमारी जो दादी जानकी, जिन्होंने शरीर छोड़ा था पिछले वर्ष कोरोना के टाइम पर, एक बार उनके पास जाते हुए, उनसे आंखों में आंखें देखते हुए, उनसे वरदान लेते हुए, उन्होंने मुझे एक ऐसा अनुभव कराया जिसमें कि मैंने केवल उनकी दो आंखें और उनके पीछे का एक सफ़ेद प्रकाश ही प्रकाश जैसे एक फरिश्ते का होता है, वैसा अनुभव किया। ये कौन आत्मा है जो ऐसा करा सकती है, जिनके मन के अंदर कोई के प्रति कोई भी एक क्षण के लिए भी, एक दिन में एक संकल्प भी अपवित्र ना आता हो, ऐसी आत्माएं करा सकती हैं। तो परमात्मा हमें भी कहते हैं कि यही एक बहुत बड़ा वरदान है जो कि मुझसे जुड़ने वाली आत्माएं प्राप्त करती हैं। तो देखें ये कौन सा क्राउन है। तो परमात्मा कहते हैं दुनिया में भाग्य की निशानी राजाई होती है, है ना। राज्य है, राजा है किसी देश के, किसी छोटे खंड के, तो वो निशानी है किसकी? भाग्य की निशानी। और राजाई की निशानी ताज होता है, मुकुट होता है, ताज मिलता है। ऐसे ईश्वरीय भाग्य की निशानी लाइट का क्राउन है। ईश्वर से हमें क्या प्राप्त होता है? पवित्रता प्राप्त होती है। वो जो लाइट का क्राउन है पीछे एक सफ़ेद गोल चंद्रमा जैसा, वो परमात्मा के साथ रहने से, साथ रहना मतलब उनकी याद में रहना, मेडिटेशन में रहना उनके साथ में, उनकी ही बातें सुनना, सोचना, व्यर्थ बातों को कान के अंदर बोलते हैं ना, इस कान से घुसा है उस कान से निकाल, उस कान से निकालने भी नहीं देना, इधर घुसने भी ना देना, इधर से घुसा तो यहाँ पे चलना शुरू होगा मन में। वैसी बातें से दूर रहना ताकि पवित्रता रहे। तो ऐसे ईश्वरीय भाग्य की निशानी लाइट का क्राउन है और इस क्राउन की प्राप्ति का आधार है प्योरिटी। अगर हम प्योरिटी में रहते हैं तो हमारी लाइट बढ़ती जाती है। जैसी इम्प्योरिटी आई, आपके चेहरे पे ही कालापन, काला वाला कालापन नहीं, अंधकार वाला, कि दिया बुझा हुआ है अंदर का, उस बुझे हुए दिए को जलाने के लिए हम परम पिता परमात्मा से जुड़ते हैं। तो बाबा कहते हैं संपूर्ण पवित्र आत्माएं लाइट के ताजधारी होने के साथ साथ, उनके पास में लाइट का ताज भी होता है, उसके साथ साथ सर्व प्राप्तियों से भी संपन्न होती हैं। क्या प्राप्तियां? आज इंसान क्या ढूंढ रहा है? आज इंसान ढूंढ रहा है शांति, सुख, संतुष्टता, निर्भयता। तो यहाँ पर जब ब्रह्म कुमारी से हम सारा ज्ञान ले लेते हैं तो हम केवल ब्रह्मचर्य, ब्रह्म के आचरण में चलने वाले नहीं, सिर्फ सेलिबेसी को फॉलो करने वाले नहीं, लेकिन अपने सारे जीवन में जितना है जो है संतुष्ट मणि आत्माएँ, सफलता मूर्त आत्मा। किस चीज़ में सफलता? सफलता सिर्फ ये नहीं कि धन दौलत में सफलता। सफलता मतलब कि मन में सब परिस्थितियों में रहते हुए भी संतुष्ट, सुखी, खुश, भरपूर आत्मा रहना। परमात्मा कहते हैं उनको सारी प्राप्तियां होती हैं, सुख की, शांति की, प्रेम की, आनंद की, खुशी की। वो किसी से मांगते नहीं हैं, उल्टा देने वाले होते हैं। साथ साथ सर्व प्राप्तियों से भी संपन्न होती हैं। अगर कोई भी प्राप्ति की कमी है तो लाइट का क्राउन स्पष्ट दिखाई नहीं देगा। आप सोचो, है ना, जैसे चंद्रमा की भी जो कलाएं होती हैं वो क्या होती हैं, कभी इतना मून होता है चंद्रमा, कभी संपूर्ण चंद्रमा होता है, लेकिन कभी-कभी आस्ते आस्ते काला होता जाता है। तो हमारे अंदर जितनी परमात्मा से प्राप्तियां होंगी उतना उसकी सफ़ेदी बढ़ती जाएगी, और जितनी हमारे अंदर अपवित्रता आएगी उतना ही कालापन आता जाएगा। जैसे चंद्रमा का होता है ना, अमावस्या की रात होती है, फिर पूर्णिमा की रात होती है, ये आत्मा की निशानी है, परमात्मा कहते हैं। तो पवित्रता बढ़ाते चलें, परमात्मा से जुड़ते चलें, मेडिटेशन सीखें, सात दिन का कोर्स करें, एंड आप समझ पाएंगे कि परमात्मा कहना क्या चाहते हैं और आपको देना क्या चाहते हैं। इसी के साथ ओम शांति।